हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्ण। आपका मेरे YouTube channel sweet and spicy cuisine में स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चीकू के हलवे की रेसिपी। चीकू का सीजन आ गया है तो ये हलवा जरूर बनाइए। घर में ये सबको बहुत ही पसंद आएगा। ये बहुत टेस्टी बनता है और इसे बनाना काफ़ी आसान है। चीकू का हलवा बनाने के लिए मैंने 400 ग्राम पके हुए चीकू लिए हैं। इन्हें अच्छे से वॉश करके लिए हैं। सारे चीकू का छिलका निकाल लेंगे। अब चीकू के टुकड़े कर देंगे और बीज अलग कर देंगे। सारे चीकू को अच्छे से कट कर लिया है। अब इन्हें मिक्सचर जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और पीस लेंगे। चीकू का स्मूथ पल्प बनकर तैयार हो गया है। पल्प को एक बाउल में निकाल लेंगे। गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाएंगे। एक चम्मच देसी घी डालेंगे। घी पिघल जाने के बाद कढ़ाई में चीकू का पल्प डाल देंगे। धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए इसे करीबन 10 से 12 मिनट तक भुनेंगे। जितना अच्छे से इसे भुनेंगे उतना ही हलवा स्वादिष्ट बनेगा। 10 से 12 मिनट तक हलवे को भुनने के बाद इसका कलर चेंज हो गए तो इसी समय पर हम इंस्टेंट मावा बनाएंगे। एक बोल में 1/4 कप दूध डालेंगे, उसमें आधा कप मिल्क पाउडर डालेंगे और लम्स ना रहे इस तरह से अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर मुझे मिक्सचर थोड़ा सा ठीक लग रहा है तो 2 चम्मच दूध ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे।
इंस्टेंट मेवा को कढ़ाई में डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप चाहे तो इंस्टेंट मेवा की जगह यहाँ पर खोया भी डाल सकते हैं। इंस्टेंट मेवा डालने के बाद 4 से 5 मिनट तक इसे अच्छे से भुनेंगे। 1/4 कप चीनी ऐड करेंगे। यहाँ पर आप चीकू की मिठास के आधार पर चीनी की मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी के पिघल जाने तक इसे भुनेंगे। अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चीनी पिघल गई है। अब इसमें चॉप करी हुई अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी सामग्री के लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। अब हलवा बनकर तैयार हो गया है और कढ़ाई को भी छोड़ रहा है। अब इसे सर्विंग बोल में निकाल लेंगे। अगर आपने कभी भी चीकू का हलवा नहीं बनाए तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.